अस्सलाम वालेकुम जनाब। लें जी स्टार्ट करते हैं। नई स्कीम आप सबको पता है, नई स्कीम का आप सब लोगों का आइडिया है कि वो क्या है, किस तरह से। अगर मैं थोड़ा सा आपको आइडिया देने की कोशिश करूँ तो नई स्कीम बेसिकली इस तरह के पैटर्न पे है कि नई स्कीम में हमारे पास पहले पीआरसी होगा और पीआरसी के अंदर हमारे पास तीन पेपर्स होंगे। फिर जो कैफ है वो दो ग्रुप्स में डिवाइड हुआ हुआ होगा, group A and group B. Group A में चार पेपर्स होंगे, ग्रुप बी में चार पेपर्स होंगे। ग्रुप ए के कोई से दो पेपर्स अगर आपके पास होंगे तो फिर आप प्रोग्रेस कर सकेंगे ग्रुप बी में, वरना आप ग्रुप बी की तरफ नहीं जा सकते अगर आपका पेपर दो पास ना हो। तो अभी नई स्कीम के अंदर हमने ज़रूर प्लान करते हैं कि हमने किसी ऐसी तरह से नई स्कीम में एंटर होना है कि कम से कम ग्रुप ए के, नए वाले ग्रुप ए के कम से कम दो पेपर हमारे पास हुए हुए हों, जिसमें टेंशन वाली बात यह है कि दो पेपर नए हैं या दो पेपर नॉर्मल से हटके हैं। तो इसलिए अब थोड़ा सा प्लान करना होगा कि हम नई स्कीम में किस तरह से एंटर हो। नई स्कीम में कैफ के अंदर दो ग्रुप हैं, ग्रुप ए ग्रुप बी, और वही पुराना रूल है, दो पेपर पास तो आगे। इसका मतलब है जो एफ आर वन की बेस पे एफ आर टू का रूल था और सी एम ए की बेस पे एम एफ ए का रूल था, वो खत्म हो जाएगा नई स्कीम में। नई स्कीम कब आएगी उसके ऊपर भी बात करते हैं। फिर सी फाइव पे हमारे छह पेपर्स होंगे और एंड पे एक स्ट्रेटेजी केस स्टडी पेपर देना होगा। एम एस ए खत्म कर दी उन्होंने और अब नया स्ट्रेटेजी केस स्टडी पेपर दे दिया है जो more of of like M S A two है, लेकिन उसका पेपर का अटेम्प्ट करने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है, वो एक केस स्टडी पेपर है। आ, मैं नई स्कीम के ऊपर एक ऑलरेडी एक सेशन कर चुका हूँ जिसमें नई स्कीम के पेपर और नई स्कीम में क्या चीजें उस पर डिस्कशन हो चुकी है, लेकिन उस वक्त तक आईकैप ने ट्रांजिशंस ऑफिशियली क्लैरिफाई नहीं की थी। तो आज का मकसद हमारा ये है कि हम ट्रांजिशन पे बात करें कि क्या क्या पास करके आप कहाँ कहाँ पहुंच सकेंगे। सबसे पहली जो कंफ्यूजन और सबसे पहला जो मसला है, आईकैप ने जो डॉक्यूमेंट शेयर किया है ऑफिशियली विद आरएईटी और हमें कहा कि अब आप स्टूडेंट से शेयर कर दें, उसमें इफेक्टिव डेट दी है उन्होंने कि ये स्कीम इफेक्टिव किस दिन से होगी। वही कहते हैं will be effective after six months. ये सिक्स मंथ्स कहां से स्टार्ट होंगे? Following the gazette notification of corresponding amendments in CA bylaws. नई स्कीम आईकैप सीए बायलॉज में डालता है और सीए बायलॉज चूंकि लॉ है तो ये फिर गवर्नमेंट से अप्रूवल के लिए भेजे जाते हैं। जब गवर्नमेंट अप्रूव कर देगी तो उन्होंने कहा उसके छह महीने बाद ये इंप्लीमेंट हो जाएगी। अब इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आज गवर्नमेंट को उन्होंने भेजी हुई है नई स्कीम अप्रूवल के लिए एक अच्छे टाइम पहले, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, किसी भी टाइम पे अगर ये अप्रूव होती है और सिक्स मंथ्स आगे हमारी जो भी अटेम्प्ट आती है वो फिर नई स्कीम के मुताबिक होती है। मैं एग्जांपल आपको दूंगा, हमारी जो 2021 की एजुकेशन स्कीम थी वो फर्स्ट मार्च 2022 को इफेक्टिव हुई थी और तीन दिन बाद शुरू होने वाला इम्तिहान नई स्कीम के मुताबिक हुआ था। तो जिससे एक चीज हमें नजर आ रही है कि जो हमारा स्प्रिंग 2025 है वो तो फॉर श्योर ओल्ड स्कीम के मुताबिक है, लेकिन ऑटम 2025 जो है वो बड़ा क्लियर कट न्यू स्कीम की तरफ चला जाता है। यानी अगर नई स्कीम की अप्रूवल गवर्नमेंट की तरफ से नवंबर में हो जाए, दिसंबर में हो जाए, जनवरी में हो जाए, फेब में हो जाए या इवन मार्च तक में भी हो जाए तो ये क्लियरली उसको आने वाली ऑटम की जो स्कीम है ऑटम का पेपर है, वो नई स्कीम पे ले जा सकेंगे। फॉर सी ए फाइनल हमें जो अर्लियर डेट नज़र आ रही है that is winter 2025 unless की नई स्कीम बहुत ही जल्दी अगले 10 12 15 दिनों में अगर वो हो जाए सी ए फाइनल की इस दफ़ा अटेम्प्ट आने से पहले पहले अगर नई स्कीम को गवर्नमेंट अप्रूव कर दे तो फिर अगली दफ़ा की समर 2025 की अटेम्प्ट ओल्ड पे जा सकती नई पे जा सकती है। मैक्सिमम चांसेस ये हैं कि समर ओल्ड के मुताबिक, समर 2025 ओल्ड के मुताबिक और विंटर 2025 न्यू के मुताबिक। तो शायद आ, मेरे लिए इजी है बताना कि अगर मैं कह दूँ कि जुलाई अगस्त से ऑनवर्ड जो भी आई कैप का एग्ज़ाम आ रहा होगा वो न्यू स्कीम के मुताबिक होगा। क्योंकि अब न्यू स्कीम में कोई कंफ्यूजन नहीं है चीज़ें बना दी हैं गवर्नमेंट को भेज दी हैं। कुछ ईयर्स पहले जो नई स्कीम आई थी तो उस वक्त गवर्नमेंट वर्सेस पॉलिटिकल जमातें बड़े फड्डे चल रहे थे तो गवर्नमेंट के पास टाइम नहीं था और उन्होंने अप्रूव करते करते कुछ महीने लगा दिए थे। बट इस वक्त गवर्नमेंट थोड़ी काफ़ी हद तक सिंग चल रही है और आई कैप के टायर्स अच्छे हैं गवर्नमेंट में तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ये दो तीन महीने के अंदर अंदर शायद नई स्कीम को अप्रूव करवा लें। लेकिन ये है कि अगर पाँच चार महीने भी लग जाएँ तो भी आ, जो आने वाली ऑटम अटेम्प्ट है वो नई स्कीम के मुताबिक होती लग रही है। तो इसलिए अब जहन में एक रख लेना है कि हम ये जो स्प्रिंग 2025 दे रहे हैं कैफ के स्टूडेंट और सी फैप के स्टूडेंट दिसंबर 2024 और समर 2025 ये दो दे रहे हैं वो ओल्ड स्कीम के मुताबिक। तो सी ए फाइनल के स्टूडेंट्स को दो अटेम्प्ट मिल जाएँगी चीज़ों को प्लान करने के लिए और कैफ वालों के पास आपके पास एक ही अटेम्प्ट है, तभी आई कैप ने बड़ी जल्दी में रिज़ल्ट के आसपास आपकी ये ट्रांजिशन डिफाइन कर दिया ताकि आप लोग प्लान कर सकें। ट्रांजिशन को आगे लेके चलते हैं थोड़ी थोड़ी सी डिस्कशन। लेफ़्ट साइड पे 2021 की बातें लिखी हैं और राइट साइड पे 2025 की बातें लिखी हुई हैं। पीआरसी जिसने 2021 में पास किया हुआ होगा, जितने मर्ज़ी नंबर से पास किया होगा, नई स्कीम का पीआरसी उसका एग्जाम्प्ट हो जाएगा। कैफ की बेस पे पूरा कैफ एग्ज़ाम हो जाएगा। सीफेप पे सीफेप मिलेगा, लेकिन एक अजीब सी बात उन्होंने लिख दी एंड एमएसए वन लिख दिया जिसकी वजह से एक बड़ी बेचैनी पाई जाती है। और उस पर मैंने भी क्लैरिफिकेशन के लिए आई कैप को कहा है कि भाई अगर एक बच्चे का सीफेप पूरा पास है तो आप उसको सीफेप दे रहे हैं तो ये एमएसए वन क्या है? क्योंकि एमएसए वन की बेस पे आप आगे चीज़ को उस तरह से एग्जाम भी नहीं कर रहे और पूरे सीफेप की बेस पे एक नया पेपर भी एग्जाम हो जाता है। तो इस टाइम पे ये क्वेश्चन मार्क बन गया है कि यहाँ इन्होंने एंड क्यों लिखा है, यहाँ इन्हें लिखना यहाँ इन्हें एंड नहीं लिखना चाहिए था, सिर्फ़ सीफेप लिखना चाहिए था। इसी तरह से अगर एम एस ए टू किसी ने पास किया हुआ है तो जो नया स्ट्रेटेजी केस स्टडी पेपर आ रहा है वो एग्जाम्प्ट हो जाएगा, जो मैंने पीछे आपको नक्शे में दिखाया था कि सबसे एंड पे वाला पेपर है।
पेपर वाइज क्रेडिट अगर पीआरसी की बात करें तो पीआरसी में पहले होते थे आ, पाँच पेपर्स पाँच पेपर्स में से एक राइटिंग वाला पेपर था जो कि पीआरसी वन था। पीआरसी वन बेचारा आप किसी खाते में नहीं रहा, उसका पास होना ना होना इरेलीवेंट है। आ, लेकिन आ, जो लोग दरमियान में होंगे उनको विजा विस कैसी शिफ्टिंग मिलेगी। मैं ये मानता हूँ कि पीआरसी के स्टूडेंट इस वक्त जो भी हैं वो ओल्ड स्कीम के तहत ही अपना पेपर दें, क्योंकि वो अगला कैफ नई स्कीम के अंदर देना चाह रहे होंगे। तो पीआरसी वाले स्टूडेंट्स को इस टाइम पे कोई टेंशन नहीं लेनी, उन्होंने अपना एग्जिस्टिंग पीआरसी क्लियर करना है कि बगैर सोचे कि कौन सा पेपर अभी है कौन सा नहीं है, क्योंकि इस वक्त अगर बैठ के आज से पाँच छह महीने बाद की चीजों को प्लान कर रहे होंगे तो वो अपने पेपर देना भी छोड़ देंगे। तो आप आज अपना पीआरसी ओल्ड स्कीम के मुताबिक कंप्लीट करें ताकि आप पीआरसी नई स्कीम का आपको एग्जेम्प्ट हो जाए और आप डायरेक्टली कैफ में जाएँ। तो पीआरसी के बच्चों को बहुत ज्यादा साइंस नहीं वो करनी, पीआरसी बच्चों को बिल्कुल कुछ नहीं सोचना क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। वो ये एज्यूम ही ना करें कि नई स्कीम आई है, वो सुकून से अपने जो जो पेपर उनके पास हैं वो पेपर दें ताकि वो आगे जाएँ। उनको आज से छह आठ महीने बाद को सोचने की जरूरत नहीं है। वो अगले दो तीन महीने चार पाँच महीने को सोचें और अपने जो नवंबर में इम्तिहान दे रहे थे, जो जनवरी में दे रहे थे, जो मार्च में दे रहे थे, उसी तरह से दें और कोशिश करें कि मार्च से पीछे पीछे आप पीआरसी क्लियर करके कैफ के अंदर आ जाएँ। तो पीआरसी के स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत ज्यादा कोई सोचो विचार की ऑप्शन या सोचो विचार करने की जरूरत नहीं है नई स्कीम। लें जी, कैफ की अब हमारे पास ट्रांजिशन आती है। मैंने क्या किया, कैफ के जो सीधे सीधे छह पेपर हैं उसको सामने सजा दिया, यानी कि आज आपका जो रिपोर्टिंग वन है उसकी बेस पे नई स्कीम रिपोर्टिंग वन एग्जाम्प्ट हो जाएगा, टैक्स की बेस पे टैक्स एग्जाम्प्ट हो जाएगा, सीएमए जो कि ओल्ड स्कीम में ग्रुप ए का पेपर है, नई स्कीम में ग्रुप बी के अंदर आपका मैनेजमेंट अकाउंटिंग का पेपर एग्जाम्प्ट हो जाएगा। कंफ्यूजन थी लोगों को, वो कहते हैं कि जब नया वाला पेपर आएगा तो हो सकता है उसका सिलेबस चेंज हो तो पता नहीं एग्जाम्पशन मिले या ना मिले। आई कैप ने क्लियरली एग्जाम्पशन भी दे दी है और नए इस पेपर का सिलेबस भी बहुत ज्यादा चेंज नहीं है, उसी तरह से जिस तरह से ओल्ड सिलेबस है तकरीबन वैसे ही नया सिलेबस है। कुछ लोग मानते हैं कि इसका लेवल बढ़ जाएगा, जाहिर है ग्रुप बी में जाएगा तो लेवल तो बढ़ेगा, लेकिन लेवल ग्रुप ए में इसका कौन सा हल्का था, ग्रुप ए में भी बड़ा भारी सा इसका पेपर आ रहा होता था। तो आप घबरा के इसलिए सीएमए मत दें कि मुझे नया वाला पेपर एग्जेम्प्ट हो, हो जाए इस तरह से करके। जो आज मैंने कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग है, समझें छह महीने बाद उसी का नाम है मैनेजमेंट अकाउंटिंग, कोई नई साइंस नहीं है, अब बस ये ग्रुप बी में चला जाएगा ग्रुप ए से। इसका मतलब अगर आज ग्रुप ए का आप ये पेपर पास भी कर लें तो वो जो ग्रुप ए की दो की गिनती है ना, वो आपको बेनिफिट नहीं देगी। तो सीएम में तब दें जब मजबूरी है और जब आप चाहते हो कि आप अपना कॉम्बिनेशन बेहतर करके आगे जाएँ। अदरवाइज एफ आर वन भी अगर रहता है और सीएमए भी रहता है तो CMA tends to be a heavy paper. लेकिन थोड़ा सा देखते हैं, रिपोर्टिंग टू की बेस पे टू निकल जाएगा, एमएफए की बेस पे एमएफए निकल जाएगा, कैफ एट की बेस पे कैफ एट निकल जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि तीन पेपर ग्रुप ए और तीन पेपर ग्रुप बी के ऐसे हैं, छह पेपर ऐसे हैं जिनको आप दे देंगे तो आप सीधे सीधे आगे निकल जाएँगे। यानी कि इस टाइम पे आ, और कोई कंफ्यूजन नहीं है। इन छह पेपरों में चीज़ें सीधी हैं। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि ग्रुप ए के दो और पेपर हैं नई स्कीम में, जिसमें से एक का नाम डेटा सिस्टम्स है और एक का नाम जो है वो बिज़नेस एंड कंपनी लॉ है। ये दो पेपरों के लिए थोड़ी सी साइंस है। तो इस वक्त ये सामने छह की बेस पे छह एग्जाम्पशन मिल रही है, इसमें हमें कोई परेशानी नहीं है। परेशानी कहाँ है? यहाँ। ये जो नया कैफ थ्री का पेपर है, ये सिर्फ़ और सिर्फ़ तब एग्जाम्प्ट होगा जब all four papers of group A all four papers आप जज्बाती हो के इस वक्त चारों पेपर भी उठा के पेपर दे दें और उनमें से एक भी पेपर तीन नंबर से भी रह जाए तो ये डाटा वाला पेपर एग्जाम्प्ट नहीं होगा। तो इसका मतलब है डाटा का एग्जाम सिर्फ़ और सिर्फ़ उनका होगा जिनका ग्रुप ए पूरा का पूरा पास है। तो जिनके ग्रुप ए के एक आध पेपर रहते हैं वो तो जल्दी से उसे दें, लेकिन जिसके ज़्यादा पेपर रहते हैं उनको बहुत ज़्यादा साइंस की ज़रूरत नहीं है, वो ध्यान से अपने नॉर्मल कॉम्बिनेशन में चलें। कुछ लोग इस पेपर से डरे हुए हैं, वो कह रहे हैं सर ये जो नया कैफ थ्री है सर ये पता नहीं क्या होगा, डाटा का पेपर है, सर मैं इससे बचना चाह रहा हूँ। एक बच्चे ने कल मुझे कहा सर मेरा एक पेपर मैंने दिया था फेल हो गया है, लेकिन मैं अब चारों पेपर देना चाहता हूँ। मैंने कहा भाई क्यों? कहता सर वो डाटा का पेपर बड़ा अजीब सा पेपर है सर, वो सबने बताया हुआ है कि बड़ा खौफनाक पेपर है। मैंने कहा तुमने देखा है वो पेपर? मैं कहा नहीं मुझे नहीं पता। फिर मेरी कन्वर्सेशन हुई तो पता ये लगा कि उसको ऑडिट के बारे में भी नहीं पता था ग्रुप बी के, उसको एमएफए के बारे में भी नहीं पता था। तो मैंने कहा जिस तरह से आपने अभी ना ऑडिट को आप जानते हैं, ना एमएफए को जानते हैं, ना are to को जानते हैं, वैसे ही समझें कि एक और नया पेपर है जिसको आप नहीं जानते। इस पेपर से डरे मत, लेकिन if you have an opportunity कि आप ग्रुप ए पूरा किसी तरह से इजीली क्लियर कर सकते हैं तो ज़रूर करें, लेकिन इतना हविस में नहीं आ जाना कि मैं ग्रुप ए लाजमी क्लियर करूँ और आप अपना आज कॉम्बिनेशन चार पेपरों का इतना मुश्किल बना लें कि ग्रुप ए भी ना पास हो तो ये डाटा तो मिल ही जाना है, ऊपर से ग्रुप ए जो आप दो या तीन पेपर देके अपने पेपर पास करते। तो इस पेपर को एग्जेम्प्ट कराने की इतनी ख्वाहिश नहीं होनी चाहिए कि आप अपने कॉम्बिनेशंस बुरी तरह से आउट कर लें। मैं भी आप लोगों को कॉम्बिनेशंस भी अपनी तरफ़ से सजेस्ट कर रहा हूँ, लेकिन ज़ाहिर है हर बंदे का अपना अपना एक पैटर्न है। अच्छा जी, चार पेपर एग्जेम्प्ट होने पर आपकी एजुकेशन स्कीम 2021 में चार पेपर आप कवर करते हैं तो आपने कैफ थ्री का पेपर आपको एग्जेम्प्ट हो जाएगा। और इसी तरह से एक नया paper CAF four business and company law है जो कैफ फोर और कैफ सेवन दोनों के दोनों पास करने से एग्जेम्प्ट होगा। इन्होंने लिखा है अगर आपका एक पेपर ऑलरेडी पास है तो फिर ओनली रेलेवेंट पोर्शन या सेक्शन आप एग्जामिन होगा। सौ नंबर का अगर पेपर है और आपका बी लॉ पास है, सी लॉ नहीं पास, तो आप सिर्फ़ पचास नंबर का सी लॉ देंगे। आपका सी लॉ पास और बी लॉ नहीं पास तो नई स्कीम में आप आधा पेपर दिया करेंगे, आप जाएँगे। आईकेप ने इससे पीछे भी ओल्ड स्कीम में एक दफा कन्वर्जन करते हुए आठ दफा लोगों से पुराना वाला पेपर भी हाफ हाफ करके लिया, यानी कि आप पूरे पेपर में हाफ टाइम के लिए बैठेंगे और हाफ पेपर अटेम्प्ट करेंगे और आपकी हाफ मार्क्स में से असेसमेंट होगी। लेकिन अगर आज आप क्लियर कर सकते हैं, अब अगर आप देखें जो दो ट्रिकी एग्जाम्पशन हैं, इसमें बी लॉ काफ़ी हद तक प्राइम हो जाता है। यानी बी लॉ अगर आपका पास हुआ हुआ है तो वो आपको उस नए वाले पेपर का भी हाफ़ एग्ज़ाम करा देगा और बी लॉ पास हुआ हुआ है और उसके पीछे के तीन में से आप कुछ पास कर लेते हैं तो आपको डाटा के पेपर की एग्जाम्पशन भी मिल जाएगी। तो बी लॉ जब स्कीम स्टार्ट हुई तो लोग बी लॉ नहीं दे रहे थे क्योंकि बी लॉ की बेस पे एग्जाम्पशन नहीं मिल रही थी, लेकिन ग्रुप ए पूरा एग्ज़ाम करने से बी लॉ किसी हद तक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उनके लिए जिनके रहते ही एक दो, जिनके रहते ही चार पेपर हैं, तीन पेपर हैं, तो वो इतने जज्बाती मत हो, वो स्टेप बाय स्टेप चल सकते हैं चीज़ों को लेके। यहाँ पे मेरे पास एक लंबी चौड़ी सी खिचड़ी है। सिचुएशन बाय सिचुएशन मैंने एक वो किया हुआ ये पेज काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। तो इसमें मैंने डिफरेंट तरह के स्टूडेंट्स की डिफरेंट तरह की सिचुएशन डिस्कस की हैं और मैंने तीन तरह के आउटकम दिए हैं। अगर आप थोड़ा सा इजी टारगेट रखना चाहते हैं, बहुत पैनिक नहीं होना चाहते और मुनासिब सा डूएबल टारगेट रखना चाहते हैं तो इजी टारगेट का कॉलम है। अगर आप हार्ड वर्किंग स्टूडेंट और आप चाहते हैं कि नहीं मैं थोड़ा सा थोड़ा सा अपनी कैपेसिटी से बाहर निकलूं और एफर्ट करूँ ताकि मैं ज़्यादा फ़ायदा करूँ, आप सेकंड कैटेगरी में आएँगे। और कुछ हैं पागल बच्चे, जज्बाती बच्चे, शदीद जज्बाती बच्चे जो कह रहे हैं सर छोड़ दें, साइड पे हो जाए, मैंने चार पेपर देने हैं, मैंने आग लगा देनी है। रिकमेंडेड नहीं है। आ, मुझे सेंटर वाला कॉलम बहुत अच्छा लगता है और लेफ़्ट वाला इसलिए अच्छा लगता है कि अगर एक स्टूडेंट को लगता है कि वो ज़्यादा इस वक्त हिम्मत के मूड में नहीं है तो उसको आइडियली पहले तीन में, यानी मेरी फ़र्स्ट प्रेफरेंस ये हार्ड वर्किंग स्टूडेंट है, सेकंड प्रेफरेंस वो बच्चा है जो अपने लिए इजी टारगेट रखना चाहता है, थर्ड पे ये एंड पे प्रेफरेंस है कि एक बंदा कहता है नहीं जी मैं तो आग लगाने के मूड में बैठा हूँ। अब आप लोग अलग अलग कॉम्बिनेशन शेयर कर रहे हैं, मैं देख रहा हूँ कमेंट्स में आ रहे हैं सर मेरा वो वो पेपर रहता है, मेरा वो पेपर पास हुआ हुआ है। मैंने कोशिश की है कि मैक्सिमम पॉसिबल कॉम्बिनेशन सामने हो, जरा देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जिसने अभी भी पीआरसी पास किया है, या आप नवंबर में पेपर दे रहे हैं और आप पास करने के चक्कर में हैं इंशाल्लाह, फिर भूल जाएँ बीलो सीलो क्या है, भूल जाएँ डाटा का पेपर क्या है, सुकून से एफ आर वन और टैक्स दें, ये दो पेपर दें ताकि नई स्कीम के ग्रुप ए के दो पेपर आपके एग्जाम्प्ट हो जाएँ। आप कहते हैं नहीं सर मैं मैं हल्का नहीं खेलना चाहता, मैं थोड़ा सा जरा वज़न लेना चाहता हूँ, मैं कहूँगा ओके आप एफ आर वन के साथ सीलो और बीलो दे दें ताकि आप नई स्कीम का F R one plus group A का सबसे तगड़ा पेपर जो नया कंबाइंड बिज़नेस एंड सीलो है आपका वो एग्जाम्प्ट हो जाए। आप कहते हैं सर मैं पागल जुनूनी आदमी हूँ, मुझे बताएँ मैंने क्या करना है, तो मैं कहूँगा आप अगर बहुत शदीद जुनूनी आदमी है तो ओके आप फिर एक काम कर लें, आप आप एफ आर वन के साथ बी लॉ सी लॉ टैक्स कर लें ताकि जब नई स्कीम स्टार्ट हो तो आपने तीन पेपर ग्रुप ए के एग्जाम किए हुए हों। सीएम में आपने नोट किया, मैं अभी भी नहीं रिकमेंड कर रहा। एक बच्चे ने अभी भी पीआरसी क्लियर की है और वो नवंबर में बैठा है, उसके पास ऑलरेडी टाइम है तकरीबन दिसंबर जनवरी फरवरी तीन साढ़े तीन महीने है। ऐसे में वो सीएम में भी उठा ले, आर वन भी उठा ले, चार पेपर उठा ले, तो ये टू मच हो जाएगा, ये रिकमेंडेड नहीं है। अगर आपने सितंबर एंड से पढ़ना शुरू किया हुआ होता तो मैं आपको कह देता आप ग्रुप ए उठा लें, लेकिन जिसका पीआरसी क्लियर है या अभी नवंबर में क्लियर कर रहा है, अगर वो बहुत शदीद जज्बाती भी हो तो एफ आर वन के साथ तीन दरमियाने साइज के पेपर उठाए। हार्ड वर्किंग के लिए F R one B law C law उठा के आप एक मुश्किल पेपर एग्जाम कर लें, और इजी टारगेट इज आप एफ आर वन और टैक्स। ठीक है, कुछ लोग कह रहे हैं सर मेरा ग्रुप ए पास है फलाना फलाना, मैं क्या करूं? मैं स्टेप बाय स्टेप चल रहा हूँ। पीआरसी क्लियर, अब आगे आते हैं, ऊपर से नीचे आते हैं, ज्यादा से कम पेपर। एक बच्चा कहता है सर मेरा कैप का ग्रुप ए भी पास है और मेरा सी लॉ भी पास है, यानी ग्रुप ए के मेरे चारों पेपर पास हैं और सी लॉ भी पास है, तो इसका मतलब है नई स्कीम का डाटा भी एग्जेम्प्ट हो गया, बिजनेस एंड कंपनी लॉ भी एग्जेम्प्ट हो गया, कुछ नहीं करना, उसने सिर्फ रिमेनिंग पेपर्स देने हैं। आप देखिए मैंने कैटेगरीज हटा दी स्टूडेंट्स की, जिसके रहते ही तीन है, जिसके रहते ही दो हैं, तो उसने तो सोचना ही नहीं नई स्कीम क्या है और पुरानी स्कीम क्या है, उसने अपने रिमेनिंग पेपर जिस तरह से वो प्लान कर रहा था उस तरह से दे देना है, क्योंकि नई स्कीम की पेपर बाय पेपर ट्रांजिशन उसे अफेक्ट नहीं कर रही। एक बच्चा कहता है सर मेरा ग्रुप ए का पूरा का पूरा ग्रुप ए पास है, अब बताएं मैं क्या करूं? तो मैं कहूंगा भाई फिर आपने सी लॉ तो लाजमी उठाना है ताकि आप वो नई स्कीम का ग्रुप ए का बी लॉ और सी लॉ का पेपर एग्जाम करा लें। अगर आप इजी टारगेट रखना चाहते हैं तो सी लॉ के साथ एक या दो पेपर आप ग्रुप बी के उठा लें। आप दरमियाना टारगेट रखना चाहते हैं तो सी लॉ के साथ एफ आर टू और एम एफ ए उठा लें। और आप कहते हैं सर मैं तूफानी पागल आदमी हूं, मैं जज्बाती आदमी हूं, मैं आपको नहीं पता मैं आग लगा सकता हूं, आप पूरा ग्रुप बी उठा लें। मैंने आपको बताया कि मेरी थर्ड प्रेफरेंस है ये सबसे राइट वाला, मेरी बेस्ट प्रेफरेंस है बीइंग अ टीचर। मैं थोड़ा सा आपको रियलिस्टिक होने का जरूर मशवरा दूंगा, सेंटर वाला column is the best suggestion from my side for good students. लेकिन वो जो घबराते हैं, वो जो ज्यादा बड़ा टारगेट नहीं रखना चाहते, उनके लिए लेफ्ट वाली ऑप्शन है। और फिर जो शदीद जज्बाती और जुनूनी है, जिनको मैंने कहा वो शदीद जज्बाती हैं, उनके लिए थर्ड ऑप्शन। अच्छा जी, फिर ऑप्शन ये आती है कि नहीं सर मेरे जो है ना कुछ पेपर ग्रुप ए के पास हैं, कितने? अगर तो आपके कोई से तीन पेपर पास हैं तो रिमेनिंग वन पेपर पास करें और सिंपल उसके साथ सील और एफ आर टू उठा लें ग्रुप बी में से। आप ज्यादा साइंस की तरफ ना जाएं, आप अपना ग्रुप ए कवर करें, सीलो उठाएं और are to उठाएं। सीलो पे फोकस अच्छा करना है, ग्रुप ए के रिमेनिंग पेपर पे अच्छा फोकस करना है, ताकि आप नई स्कीम के डाटा को भी एग्जाम कर लें, बिजनेस एंड कंपनी लॉ को भी एग्जाम कर लें। अब आप कहते हैं सर मेरे दो पेपर्स पास हैं, दो पेपर्स पास के छह तरह के कॉम्बिनेशन बनते हैं। तो मैंने सामने अप्रोच बताई हुई है। फॉर एग्जांपल आपका एफ आर वन टैक्स पास है तो पहली कैटेगरी में बी लॉ सी लॉ दे दें, दूसरी कैटेगरी में C M A B law दे दें, तीसरे में C M A B law C law दे दें, depending upon type of student, depending upon वो कितना लोड उठा सकता है। एक चीज जहन में रहे, पैनिक होके पूरा ग्रुप ए उठा के पेपर देने का फायदा नहीं है। इस चीज को जहन में रखना है कि एफ आर वन और सी एम ए भारी पेपर हैं और टैक्स और बी लॉ थोड़े से लाइट पेपर्स हैं। तो आपके कॉम्बिनेशन में टैक्स और बी लॉ तो समझ आता है, लेकिन अगर आप R one, C M A, B law सब कुछ ही इकट्ठा ऐड करना चाह रहे हैं, इस डर से कि नया पेपर मेरे ऊपर ना पड़ जाए, नए पेपर की तो खैर है, आपके आज के पेपर भी खराब हो सकते हैं। तो बस ये छोटा सा एक मुखलिसाना मशवरा ये है कि आपने बहुत ओवर नहीं हो जाना सब्जेक्ट सेलेक्ट करते हुए। मैंने सामने ये तकरीबन छह तरह के कॉम्बिनेशन आपको बताए हैं।
यानी जिसके दो पेपर पास है इन छह में से किसी एक जगह पे फॉल करेगा और राइट पे मैंने आउटकम दिया हुआ और कुछ जगह आप देख रहे हैं कि यहाँ पे मर्ज हुए हुए हैं। मर्ज हुए हुए का मतलब है आप हार्डवर्किंग हैं या शदीद जज्बाती हैं, आप इस ऑप्शन की तरफ़ आए तो वो आपके लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव होगी। तो ये मैंने डिफरेंट कैटेगरी बनाई है। फॉर एग्जांपल एक बच्चा कहता है मेरा एफ़ आर वन और बी लो एस पास है, तो मैं कहूँगा ठीक है फिर आप सी एम ए और टैक्स पास करें ताकि आप जो है वो सिंपली अपना ग्रुप ए निकाल लें। वो कहते हैं नहीं सर मैंने जरा ज़्यादा खेलना है, ओके भाई फिर आप सी लॉ भी उठा लें ताकि आप वो जो नई स्कीम का जो बिज़नेस एंड कमती लॉ पेपर है आप वो भी एग्जाम करा लें। तो ये डिफरेंट तरह की आपका कॉम्बिनेशन इस सब में कहीं ना कहीं होगा, या आपका एक पेपर पास होगा या दो पेपर पास होंगे या तीन पेपर पास होंगे या ग्रुप ए पास होगा या ग्रुप ए प्लस कमती लॉ पास होगा या मिक्सिंग हुई भी होगी। ग्रुप ए का अगर एक आध पेपर रहता है तो आप अगली अगले अटेम्प्ट में जो मर्ज़ी कॉम्बिनेशन लें, आप ग्रुप ए का वो रिमेनिंग पेपर ज़रूर दे दें, बिकॉज़ उसने आपको डाटा का पेपर गिफ्ट कर देना है। तो ये एक छोटी सी सिचुएशन है। एक सवाल है कि क्या इस वक्त रिमेनिंग टाइम में सब कुछ हो सकता है? देखें सी लॉ, बी लॉ, टैक्स ये तीन होते हैं जिनका सिलेबस बाकियों से थोड़ा सा कम होता है। ये तीन फास्ट ट्रैक में भी ऑफ़र होते हैं, ये पोस्ट रिज़ल्ट में भी ऑफ़र होते हैं, तो ये इजीली हो जाते हैं। इजीली तो नहीं, मेहनत तो करनी पड़ती है। आर वन और सी एम में थोड़ा ज़्यादा जान मारते हैं, करने वाले दो ढाई महीने में भी कर लेते हैं, लेकिन एफ़ आर वन और सी एम में वो उठाए जो समझता हो कि मैं कर सकता हूँ और मैं इसको जान दूँगा। लेकिन जो सी लॉ है, बी लॉ है और टैक्स है, ये निस्बतन आसान पेपर है। निस्बतन आसान इन टर्म्स ऑफ़ ये उतना लोड ऐड नहीं करते। आज भी इसको स्टार्ट करके आप कर सकते हैं। कॉलेजेस नवंबर में पोस्ट रिज़ल्ट देते हैं, दिसंबर में फास्ट ट्रैक देते हैं, अलग अलग तरह के टाइम पे कॉम्बिनेशन आ रहे होते हैं, तो आप इसको फ्रेश अभी से उठा के भी कर सकते हैं अगर आपको अपना कॉम्बिनेशन थोड़ा बेहतर लगे। मैं कहता हूँ एक बच्चा आके बताता है कि सर मेरा ग्रुप ए का सिर्फ़ एक पेपर पास है, तो दो सिचुएशन हो सकती हैं, या उसका बी लॉ पास है या बी लॉ से हट के कोई पेपर पास है। अगर तो बी लॉ से हट के पेपर पास है तो इग्नोर कर दें, बी लॉ एग्जिस्ट ही नहीं करता दुनिया में, वो बच्चा एफ़ आर वन और टैक्स दे दे या सी एम ए और टैक्स दे दे, ताकि जब नई स्कीम में जाए तो उसको थोड़ा सा बेनिफिट मिल जाए। दरमियानी सिचुएशन में है तो ये तीन पेपर इस तरह से दे दे, यानी कि सी लॉ की मिक्सिंग ऐड कर दे और कोई एक बड़ा पेपर छोड़ दे एफ़ आर वन या सी एम ए में से। और आप कहते हैं सर मैं तो बहुत सीधी बात हूँ कि भाई जो तीन रहते हैं वो दे दो और सी लॉ दे दो। अगर आपने दीवार में टक्कर मारनी है तो सही वाली टक्कर मारो, ग्रुप ए पूरा निकालो और सी लॉ निकालो ताकि आप फिर नई स्कीम में एंटर हो तो आपके मैक्सिमम पेपर क्लियर हुए हुए हो। आप कहते हैं सर मेरा बी लॉ पास है, मैं कहूँगा ओके फिर सी लॉ और एफ़ आर वन कर दो ताकि नई स्कीम में एफ़ आर वन और बड़ा वाला पेपर एग्जाम्प्ट हो जाए, नहीं तो tax C law F R one कर दो या tax F R one C M A C law कर दो। तो अगेन ये तीन कैटेगरीज हैं, जज्बाती, शदीद जज्बाती एंड व्हाटसोएवर।
ये थोड़ा से अब मशवरे हैं जो मेरी सजेशन है, और अगेन ये मेरी सजेशन है, आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन ओवर स्ट्रेच नहीं करना अपने आप को, अपनी कैपेसिटी को देखना है, अपने आप को देखना है। डेटा का पेपर इतना भयानक नहीं होना जितना आप उसको एग्जाम कराने के चक्कर में अपने ग्रुप ए के तीन चार पेपर उठा के और पूरा सेशन अपने आप से लड़ते रहें। तो अपने साथ ऑनेस्ट रहना बड़ा जरूरी है। थोड़ा सा मैं आगे चलता हूँ। कुछ सवाल ऐसे भी आ रहे हैं जो नई स्कीम की डिस्कशन से रिलेटेड हैं, वो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं अलग से, लेकिन इस वक्त मैं सिर्फ ये paper to paper transition explain कर रहा हूँ। यूट्यूब पे आप जाके देखेंगे तो मेरी जो नई स्कीम की डिस्कशन है वो एक अलग वीडियो पड़ी हुई है। आज हम देख रहे हैं क्या कि अपने जो अब कंफर्म किया है कि कौन से पेपर एग्जेम्प्ट होने पे क्या होगा, हम उसके ऊपर अब किस तरह से अप्रोच बनाएं। लें जी, अगर मैं सी फैप की बात करूं, सी फैप में जो सिंपल एग्जेम्पशंस हैं वो यही है कि पुराना रिपोर्टिंग पे नया रिपोर्टिंग एग्जेम्प्ट हो जाएगा, पुराने लॉ पे नया वाला लॉ, पुराने बीएफडी, पुराने टैक्स पे, पुराने ऑडिट में ये पेपर एग्जेम्प्ट हो जाएंगे। यानी कि पांच पेपर तो जो सी फैप के थे वो उसी तरह से हैं। कहानी सिर्फ एक उसमें है कि पुराने जमाने में एक पेपर एसपीएम था और अब नए जमाने में एक पेपर आ रहा है सस्टेनेबिलिटी। तो अब डिस्कशन उन दो पेपर्स के ऊपर है। अब सीफेप की जो टेक्निकल वो हैं एग्जेम्पशंस हैं, उसमें क्या है, सस्टेनेबिलिटी जो नया पेपर आई कि अपने दो ऑप्शन दे दिए। वो कहते हैं या तो आप सारे के सारे छह पेपर जिसमें वो एसपीएम भी शामिल है जो खत्म हो रहा है, अगर आप वो पास कर लेंगे हम आपको सस्टेनेबिलिटी एग्जाम कर देंगे। ऑप्शन टू, वो कहते हैं भाई आप एमएसए दे दो, एमएसए वन दे दो और हम आपको सस्टेनेबिलिटी एमएसए वन पास कर लो, सस्टेनेबिलिटी एग्जाम कर देंगे। एमएसए वन अकेला पेपर नहीं है, एमएसए वन से पीछे आपको एएफआर पास होना चाहिए प्लस एएआरएस यानी कि एडवांस ऑडिट का पेपर, एडवांस रिपोर्टिंग का पेपर, दोनों पास करते हैं एक अटेम्प्ट में। फिर उसके बाद अगली अटेम्प्ट में आप पास करते हैं एमएसए वन। तो ऐसे में जो लोग दिसंबर में अटेम्प्ट दे के ये दो नहीं दे रहे, इसका मतलब है उनके लिए ये सेकंड ऑप्शन बेकार है, उनको फिर फर्स्ट ऑप्शन को ट्राई करना पड़ेगा कि वो सीफेप के सारे पेपर दें और उनका सस्टेनेबिलिटी का पेपर एग्जेम्प्ट हो। तो ये दो ऑप्शन है, ये दोनों के बीच में और है कि या तो आप छह के छह पेपर एग्जाम पास कर लें या एमएसए वन पास कर लें। एमएसए टू जिसने पास किया होगा, सिंपल सिंपल सी बात है, उसका स्टडी केस स्टडी का पेपर एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो अगर मैं सीए फाइनल के स्टूडेंट्स की बात करूं कि आपके पास क्या अप्रोच है, आपकी क्या सिचुएशन, आपको क्या करना चाहिए। अगर मैं कहता हूं आपके थ्री और मोर पेपर पास्ट हैं, पेपर ऑफ सीफेप अगर आपके पास हैं, तो आपको आइडियली ट्राई करें to complete CFAP including SPM.
एक बात जहन में रहे, हमारे पास इस वक्त दिसंबर अटेम्प्ट है जो आप इस वक्त एनरोल करा चुके हुए हैं और आप पेपर्स देने वाले हैं, और हमारे पास एक और अटेम्प्ट भी है which is summer 2024 25। तो सीफेप वाले इस वक्त जो पेपर दे रहे हैं उसको जहन में रखते हुए सोचें कि हम अगली दफा क्या कर रहे होंगे, या इस दफा पेपर देने के बाद रिजल्ट आने के बाद सोचें कि हमने क्या करना है। तो अगर आपके तीन या तीन से ज्यादा पेपर सीफेप के पास हैं तो कोशिश करें आप उस अटेम्प्ट को अवेल करने की। लेकिन मैं कहता हूं कि आपके दो या लेस पेपर पास हैं तो फिर आपने डिसाइड ये करना है कि क्या आप सस्टेनेबिलिटी के पेपर को एग्जेम्प्ट कराना चाहते हैं या नहीं। अगर चाहते हैं तो दो रूट हैं, एक रूट है आप एमएसए वन की तरफ आए और एक रूट है आप ऑल पेपर्स ऑफ सीफेप की तरफ आए। एमएसए वन की तरफ आपको क्या करना पड़ेगा, A F R plus A R S plus M S A one, और दूसरी तरफ आपको क्या करना पड़ेगा, वही A F R A R S तो देना ही देना है, उसके साथ आपने सारे के सारे अपने पेपर क्लियर करने हैं। तो अगर आपके कम पेपर रहते हैं तो फिर आ, कम पेपर पास हैं तो फिर देखना ये है कि आपको कौन सा कॉम्बिनेशन सूट कर रहा है। आप ये रूट लेना चाहते हैं कि आप पहले दो सीफेप के पेपर पास करें, फिर एक एमएसए वन पास करें, ये तीन पेपर पास करके आप निकाल लें, या अगर आपके बाकी पेपर पास हैं तो आप सीफेप को कंप्लीट करना चाहते हैं इंक्लूडिंग एसपीएम, और उसकी बेस पे अब आप प्लान कर रहे हैं कि मैं अपना जो सस्टेनेबिलिटी का पेपर है वो पास कर लूं। अगर आपने एक या लेस पेपर पास किया हुआ है तो आपके लिए बेस्ट थिंग is कि इग्नोर कर दें न्यू स्कीम को, इग्नोर कर दें न्यू स्कीम को, और आप अपना जो ओरिजिनल प्लान है उसके मुताबिक चलें। जो आपने सोचा हुआ था कि जी मैं ये वाला पेपर दूंगा, ये पेपर इस दिसंबर में दूंगा, ये पेपर उस तरह से दूंगा, आप ओरिजिनल प्लान पे चलें, लेकिन फिर आप एसपीएम को माइनस कर दें। अगर आपको लगता है कि नहीं वो लॉन्ग शॉट है मेरे लिए सारे पेपर पास करना, वही बात है। अगर आप में से कोई शदीद जज्बाती है तो दो अटेम्प्ट्स हैं और छह पेपर हैं सीफेप के, अगर आपका एक पास है तो आप पांच पेपर पास कर लेते हैं तो आप नए पेपर से बच जाते हैं। और एक ये है कि ठीक है आपने कहा सर मैं तो एक एक दो दो पेपर दे रहा था, मुझे नई स्कीम से कोई लेना देना नहीं है, तो मत हविस करें वो सस्टेनेबिलिटी का नया पेपर पास करने के चक्कर में अपने आप को स्ट्रेच मत करें। जो आज आप रियलिस्टिकली कर सकते हैं आप वो करें। जिसके हाफ या हाफ से ज्यादा पेपर पास हैं वो जरूर सीफेप को क्लियर करने की कोशिश करे, लेकिन जिसके दो एक पेपर या इस तरह से पास हैं और उसे लग रहा है कि ये उसके लिए ज्यादा स्ट्रेचिंग हो जाएगा और ये जुआ खेलना जरा ज्यादा मुश्किल हो जाएगा, तो वो इतना ना प्लान करे, वो ध्यान से तरीके से अपने जो रिमेनिंग चीजें हैं उनको उस प्लान के मुताबिक लेके चलना शुरू कर दें। अगर एक स्टूडेंट है जो नया है और वो अपीयर ही यानी कि एक न्यू स्टूडेंट है और उसकी अटेम्प्ट है जून में, जून 2024 में, या एक बच्चे की अटेम्प्ट है दिसंबर सॉरी 2025 में। अगर आपकी जून 2025 में अटेम्प्ट है तो आपको असूलन CFAP one A F R plus या ऑडिट का पेपर उठा के दे दें या टैक्स का पेपर उठा के दे दें। कॉर्पोरेट लॉ थोड़ा सा इस वक्त लंबी शॉर्ट हो जाएगी। ऑडिट यानी एआरएस या टैक्स का पेपर जिसकी जून 25 में अटेम्प्ट है और जिसकी दिसंबर 25 में अटेम्प्ट है, आपने A F R plus corporate law plus जब ये सस्टेनेबिलिटी का पेपर आ जाए तो या ये सस्टेनेबिलिटी वाला पेपर या टैक्स का पेपर। क्योंकि जब आप नई स्कीम में जाएँगे तो फिर क्या होगा, जो आपका ए ए आर एस है ना ऑडिट का पेपर, वो ब्लॉक हो जाएगा। ऑडिट का पेपर आप नई स्कीम में तब तक नहीं दे सकते जब तक आप एक हैंड्स ऑन कोर्स कंप्लीट नहीं कर लेते। तो ये थोड़ा सा सीफेप से रिलेटेड बात है। सर क्या रिपोर्टिंग और एडवांस ऑडिट का लेवल इंक्रीज होगा? नहीं, ऐसा कोई मसला नहीं है। एमएसए वन खत्म होने का ये मतलब नहीं है कि वो अचानक से जज्बाती हो जाएं। आ, सिर्फ उन्होंने एक असेसमेंट करने का तरीका चेंज किया है, लेकिन लेवल वही रहेगा क्योंकि अभी भी कौन सा लोग बहुत ज्यादा पास हो रहे हैं। हम यहाँ पे थे डिफरेंट सीफेप के स्टूडेंट्स के लिए अप्रोच। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। हैंड्स ऑन कोर्सेज जो आपने पास किए हुए हैं उसके ऊपर क्या मिलेगा? अगर आपने पुराना पीपी पास किया तो नया पीपी एग्जाम्प्ट हो जाएगा, पुराना एमएस ऑफिस नया ऑफिस को करेगा, पुराना एथिक्स वाला कोर्स नए वाले कोर्स को एग्जाम्प्ट कर देगा, पुराना डेटा एनालिटिक्स और फिनटेक का जो कंबाइंड आपका कोर्स है जो सीफेप लेवल पे होता है, इनमें से ये दो सीफेप लेवल पे हैं और ये दो कैफ लेवल पे हैं, तो आपको नया वाला A I N data analytics का पेपर एग्जाम्प्ट हो जाएगा। एक बात ध्यान में रहे कि आज की डेट में कोई प्री रिक्विजिट नहीं है, आप सीफेप के कोई भी पेपर उठा सकते हैं, लेकिन नई स्कीम में ये पास होगा तो उसके बाद आप ऑडिट का पेपर दे सकेंगे। जो ए ए आर एस है, advance audit and related services, ये paper A I N data analytics का पेपर देने, ये इसका हैंड्स ऑन कोर्स देने के बाद होगा। नई स्कीम में पीपी और जो एमएस ऑफिस है आईकैप उसको प्लान कर रहा है कि वो उसको असेस करेगा। इसका ये मतलब नहीं कि एक लंबा चौड़ा तीन घंटे का इम्तिहान है जिसमें आपने जाके बैठना है और आप डर जाएं कि अब मेरे कैफ में आठ नहीं मेरे दस पेपर्स हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स बड़े पैनिक होकर हमारे पास आ रहे हैं, कह रहे हैं जल्दी से एनरोल कर लें, आईकैप आगे पेपर लेने लगे हम तो फेल हो जाएंगे। इतना पैनिक मत हो। हैंड्स ऑन कोर्स में जो पीपी है उसको असेस शायद आईकैप एक एक्सटर्नल टीम के थ्रू इस तरह से करेगा कि एक बच्चे से थोड़ा सा कोई तकरीर करके देख ली, थोड़ा सा उससे मिल के देख लिया, उसका कॉन्फिडेंस देख लिया और कुछ सवाल पूछ ली असेस करने के लिए कि क्या उसने सर्टिफिकेट खरीदा तो नहीं या उसने जाके बाकायदा अपनी वो एक्टिविटीज की थी।
एमएस ऑफ़िस में हो सकता है एक छोटा सा टेस्ट बना दें आधे घंटे का कि आप ये एक्टिविटी करके दे दो और उसकी बेस पे आपकी रैंकिंग कर दें। तो ये कोई बहुत भयानक पेपर नहीं आने वाले, तो इतना पैनिक नहीं हो जाना इस पे कि आप अपने सारे कॉम्बिनेशन छोड़ छाड़ के नहीं इन चीजों के पीछे पड़ जाएँ। तो असेसमेंट का मतलब ये है कि अगर आप सही तरीके से कर रहे थे तो आपको मसला नहीं है। मसला उन बच्चों को होगा जो कॉलेज को जाके या डिफरेंट ऐसे कॉलेज ढूंढते हैं जिनको पैसे देके और उनसे सर्टिफिकेट ले लें। अब क्या होगा, अगर आपने सिर्फ़ पैसे देके सर्टिफिकेट लिया और आपकी वो स्किल नहीं ऐड हुई तो आईकैप जब चेक करेगा तो आप उसमें मार्क आ जाएँगे। तो रिकमेंडेड है कि एमएस ऑफ़िस और पीपी अगर आप ओरिजिनल सही तरीके से सही जगह से करते हैं, वो लोग जो ईमानदारी से करा रहे हैं, तो फिर आपको नए वाले इम्तिहान से डरने की कोई जरूरत नहीं है एमएस ऑफ़िस या पीपी के एग्ज़ाम से। अब ओल्ड स्टूडेंट के लिए एक बुरी खबर, ये पर्सनली मुझे ये बड़े बुरा लगा है, जो ये जुमला देखते साथ ही मुझे काफी तकलीफ हुई है। आ, इस पे मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आपने मेल भी करनी है आईकैप को। मैं बताता हूँ, जुमला ये लिखा हुआ है कि वो स्टूडेंट जो अपीयर हो चुके हैं लेकिन उन्होंने पूरा पीआरसी या कैफ या सीफैप या एमएसए नहीं पास किया before effective date of education and training scheme 2025, scheme आने से पीछे पीछे तक अगर आपके कुछ पेपर रहते हैं, shall be required to pass remaining PRC, CAF, CFAP and study case study paper within the remaining period allowed for a level under education scheme 2021। ये एक तकलीफ बात है। इससे पहले क्या होता था, जब भी एक नई स्कीम आती थी तो जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको देखा जाता था, उनको पेपर बाय पेपर क्रेडिट देते थे और जो जितने रिमेनिंग पेपर होते थे उस पर उनको एक नया अटेम्प्ट्स का काउंटर दे दिया जाता था, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस दफा भी होगा। अब वो कहना ये चाह रहे हैं कि अगर किसी के तीन अटेम्प्ट पीछे रहती हैं नई स्कीम आने से पहले और नई स्कीम आ गई है तो अब उसको नई स्कीम में भी उतनी ही तीन अटेम्प्ट मिलेंगी, उसको ज्यादा अटेम्प्ट्स नहीं मिलेंगी। ऐसे में अटेम्प्ट्स का काउंटर जो है वो मैं आपको बता दूँ, 2022 से अटेम्प्ट्स का काउंटर स्टार्ट हुआ था नई स्कीम में। आठ अटेम्प्टें उन्होंने दी थी कैफ कंप्लीट करने के लिए और दो ग्रेस अटेम्प्ट सबको दे दी थी, तो सबके पास दस अटेम्प्ट थी क्लियर करने की, 22 की दो, 23 की दो, 24, 25 और 26। 2026 के सितंबर में जाके उन लोगों की अटेम्प्ट्स एक्सपायर हो जाएँगी जिनकी नई स्कीम आने पे जो 2021 की आई थी पूरा कैफ रहता था या कैफ के आ, पेपर जो है आठ, वही आठ पेपर रहते थे, तो इसका मतलब उनका पूरा रहता था, तो उनके पास 2026 तक टाइम है। जिनके पास कम टाइम था अकॉर्डिंगली, तो अनफॉर्चुनेटली डिस्क्वालिफिकेशन डिसकंटिन्यू नहीं हुई, जिसपे हम बड़े एक्साइटेड थे कि वो डिस्क्वालिफिकेशन खत्म करने लगे हैं, बट अगेन इस वक्त ये पॉइंट है। अब आपने क्या करना है, ओल्ड स्टूडेंट्स को मैं ये सजेस्ट करूँगा जो कि इस टाइम पे डिस्क्वालिफिकेशन के बिल्कुल वर्ज पर हैं और वो परेशान हैं, आप सबने आई कैप को मेल करनी है। एक प्रोफेशनल मेल, एक अच्छी मेल, चैट जीपीटी की हेल्प ले लीजिएगा, मुख्तलिफ नेट पर फॉर्मेट चल रहे होते हैं आप उनकी हेल्प ले लीजिएगा। उस मेल में आपने कहना है कि जी मुझे आपकी एजुकेशन स्कीम 2025 बहुत प्यारी लगी, आप बड़े अच्छे लोग हैं, आप फ्यूचरिस्टिक हैं, आपने नई स्कीम में कमाल कर दिया, मजा आ गया, बस मुझे एक गिला है कि आपने नई स्कीम में स्टूडेंट्स को पांच साल दिए हैं कैफ कंप्लीट करने के लिए, जबकि ओल्ड स्कीम में ये चार साल हुआ करते थे। तो we would be very happy अगर अब हम ओल्ड स्टूडेंट्स को हम ओल्ड स्टूडेंट्स को अगर आप एक ईयर एक्स्ट्रा दे दें तो उससे हमें बड़ा अच्छा लगेगा और हम भी आपकी बड़ी खूबसूरत सी नई स्कीम में अपने आप को प्रोग्रेस कर सकेंगे और हम जिसके एक दो दो तीन पेपर रहते हैं, हम लोग रिजेक्टेड नहीं फील करेंगे और हमें भी अपना कैरियर आई के साथ बढ़ाते हुए बड़ा अच्छा लगेगा। बी वेरी पॉजिटिव गाल, गालम गलोच की तरफ़ नहीं आना, बहुत ज़्यादा उल्टी सीधी बातें नहीं करनी, बड़े प्रोफेशनल तरीके से पहले उनकी तारीफ़ करनी है कि आपकी स्कीम बड़ी ज़बरदस्त है, फिर अपनी दिक्कत बतानी है कि मैं इस वक्त दरमियान में हूँ और मेरा दिल करता है कि मैं नई स्कीम में आई आई कैप के साथ खड़ा हूँ। बस सिर्फ़ ये है कि आप नई स्कीम वालों को थोड़ा ज़्यादा टाइम दे रहे हैं और मुझे थोड़ा सा कम टाइम मिला है तो काइंडली आप मुझे थोड़ा फैसिलिटेट करें। जो लोग डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं या डिस्क्वालीफाई तक पहुँच गए हैं, उन्हें चाहिए कि वो मेल करें और कहें कि ये आई कैप ने नई स्कीम जो लेके आ रहा है और इसमें स्टूडेंट्स को वो एक एडिशनल ईयर दे रहा है तो हमारी बड़ी ख्वाहिश है कि हम एक लास्ट चांस ज़रूर लें। तो आप हमें वंस एक दफ़ा आखिरी दो अटेम्प्ट्स या एक साल का एक्स्ट्रा टाइम दें और इंशाल्लाह हम प्रॉमिस करते हैं कि हम इस एक साल के अंदर अपने वो जो एक दो पेपर रह गए उनको क्लियर करके हम आगे बढ़ेंगे। हम प्रोग्रेस करना चाहते हैं आई कैप से हमारी रिक्वेस्ट है कि वो पॉजिटिवली हमारा साथ दे। हम टीचर्स मेल्स कर रहे हैं, हम कॉलेजेस मेल कर रहे हैं, हम उन्हें बार बार राब्ता कर रहे हैं, हम उनको कह रहे हैं कि आप देखो पुराने स्टूडेंट्स को साथ लेके चलो, बट आप लोग अगर खुद नहीं आएँगे और खुद से मेल नहीं करेंगे, खुद से नहीं बताएँगे, तो फिर मामला मजेदार नहीं होगा, क्योंकि उन्हें लगेगा कि शायद हम लोग शोर मचा रहे हैं और बच्चों का ऐसा कोई जेन्युइन इशू नहीं है। तो इसलिए आप लोगों को सजेस्ट करूँगा, रिकमेंड करूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा कि मेल जरूर करें। तो ये थी हमारी ओवरऑल जो है वो बातें जो आप लोगों के साथ मुझे करनी थी।